आप देख रहे हैं माचल के इस खबर अत्यंत दूरदराज क्षेतर तेलका में उपतेसील का तोहफा देकर मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर ने यहां के लोगों की दशकों पुरानी मान को पूरा किया है। उपतेसील ना होने के कारण प्षेतर के लोगों को तेसील संबंधित कार्य के लिए लगभग 30-50 किलोमीटर का लंबा सफर तैक करके उपमंडल मुख्यालय सलूनी तक जाना पड़ता था। इसके लिए पूरा देन इसी काम पर लग जाता था और जिसके लिए उन्हें परेशानिया उठानी पड़ती थी। के सभी लोग मुख्यमंत्री का धन्यवाद करते हैं। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर जब भी चमबा दौरे पर आते हैं तो चमबा वासियों के लिए कोई ना कोई सौगात देने का वादा करके उसे हमेशा पूरा भी करते हैं। परदेश के लोग मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर जी का धन्यवाद करते हैं। देलोजी की जन्ता और तेल की जन्ता जिन्होंने तेलका के लिए उपतशील की गोशना की गई। और वो क्याबनेट से उसको शब्गृती भी दी गई। साथ में डेलोजी शिवल होस्पिटल के लिए उन्होंने उक्सिजन प्लांट की शब्गृती दी। साथ में ही देलाशी एक क्रोड़ दा स्लाख रपे की सब्गृती भी दी गी है। मैं मानी मुख्य मंत्री जैरांग ठाकुर जी का द्रोजी की जन्ता की वोसे धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने इस क्रोणा महमारी को दित्ते हुए। जिला चंबा के लिए दो ओक्सिजन प्लाट दिये एक जिला हैड़कॉर्टर चंबा वो दूसरा ध्रोजी के लिए। मैं प्रलात कमार प्रधान ग्राम पंचेत बाड़का धन्यवाद करना चाहूंगा हिमाचर प्रधेश के यशर्षपी मुखे मंत्री बा मार्केटिंग कमेटी के चेर्मेन बा भादपा के जिला द्याक्ष शिरी डियस ठाकुर्जी का इन दोनों के अशीरबाद से हमारे ग्रामिन किशेतर तेलका में सबतसील की जो गोशना हुई है जिससे हमारी दस पंचेतों को लाब मिलेगा हमें तसील सबंदी अपने छोटे छोटे काम करवाने के लिए 70 किलो मीटर का सफर तैय करके सुलूनी या बरंगाल जाना पड़ता था मैं पुने धन्यावाद करना चाहूंगा अपने मार्केटिंग कमेटी के चेर्मेन शिरी डियस ठाकुर्जी का वा मुख्य मंत्री हिमाचल प्रदेश शिरी जारम ठाकुर्जी का जिन्होंने तेलका में सब तत्जील खोल करके हमारे लोगों को जो तोफा दिया है हम तहें दिल से मुख्य मंत्री जी का वा जिला धैक्ष भारत्य जन्ता पाल्टी वा मार्केटिंग कमेटी के चेर्मेन शिरी डियस ठाकुर्जी का जिन्होंने हमारी काफी दिनों से चल रही समस्या का सामाधन किया मैं अपनी और से अपनी पंचाद की और से तथा अपने इलाका की और से मुखे मंतरी बाडियस ठाकर जी का तैया दिल से धन्यावाद करता हूं